अगर Quantitative Techniques की अपन बात करें तो इसमें तीन टाइप के बच्चे होते हैं मेजरली, जिनके सिर्फ ज़ीरो आ रहे हैं, जिनके सिक्स आ रहे हैं और जिनके ट्वेल्व आ रहे हैं।
आपका टारगेट थोड़ा बड़ा है कि आपको ट्वेल्थ तक पहुंचना है, तो इसका मतलब क्या है ना कि आपको डेली प्रैक्टिस करना पड़ेगा।
अब क्यूटी में बेसिक्स एंड कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना और उसके बाद प्रैक्टिस करना। अब आते तो उसमें डीआई के सेट्स हैं, इसमें वन लाइनर्स का क्या रोल होता है?
वन लाइनर का रोल है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस मत करिए, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़े बहुत क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना बिल्कुल ज़रूरी है। तो काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम भी आ रहा है, वो प्रॉब्लम इसलिए आ रहा है क्योंकि उन्होंने अर्थमेटिक टॉपिक पर उतना अच्छे से ध्यान दिया नहीं है।
नहीं बन रहा है। हाँ।
बिना क्यूटी के आपको एनएलयू में भी मिल जाए, लेकिन शायद एक अच्छा एनएलयू जो मिलना चाहिए ना, वो आपको नहीं मिल पाएगा।
हम्म। वो ना मिले। अगर Quantitative Techniques की अपन बात करें तो इसमें तीन टाइप के बच्चे होते हैं मेजरली, जिनके सिर्फ ज़ीरो आ रहे हैं, जिनके सिक्स आ रहे हैं और जिनके ट्वेल्व आ रहे हैं। तो अब जिनके ज़ीरो या सिक्स आ रहे हैं उनके लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि वो ट्वेल्व ऑन ट्वेल्व स्कोर कर सकें?
देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आप ट्वेल्व आउट ऑफ ट्वेल्व स्कोर करना चाहते हैं, तो मेरा ये मानना है कि आपकी दो चीज़ों पे बहुत अच्छे से कमांड होना चाहिए।
हम्म।
पहला तो आपका बेसिक कंसेप्ट और दूसरा आपकी कैलकुलेशन की स्पीड।
ठीक है।
क्योंकि अगर आपका बेसिक कंसेप्ट अगर स्ट्रॉन्ग नहीं है तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, तो उसको सॉल्व करने के लिए आप पहले अप्रोच को बहुत टाइम तक सोचोगे कि सर करेक्ट अप्रोच क्या होना चाहिए, जिससे आप क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ पाएंगे।
कि कैसे करना है। हम्म।
लेकिन अब हुआ क्या कि आपका कंसेप्ट तो क्लियर है, लेकिन आपकी कैलकुलेशन में स्पीड अगर नहीं है, तो ये जो टाइम बाउंडेशन है ना पंद्रह मिनट का, कि सर फिफ्टीन मिनट में मुझे ट्वेल्व क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो अगर उतना स्पीड आपका नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या है कि आप ट्वेल्व क्वेश्चन तक नहीं पहुंच पाओगे।
हम्म। करना ही है।
तो इन दो चीज़ों पे आपको कमांड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
ठीक है। हम्म।
अब इसके बाद रही बात कि आ, मुझे प्रैक्टिस कैसे करनी है, क्योंकि जनरली ये भी देखा है मैंने यार कि काफ़ी बच्चे क्या होते हैं ना कि वीक में एक दिन <laughs> या दो दिन पढ़ेंगे और या फिर कुछ लोग अल्टरनेट पढ़ लेते हैं।
बाकी दिन नहीं करेंगे क्यूटी। हाँ।
लेकिन मेरा ये मानना है कि आपका टारगेट थोड़ा बड़ा है कि आपको ट्वेल्थ तक पहुंचना है, तो इसका मतलब क्या है ना कि आपको डेली प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप मान के चलिएगा उस काम में आप उतने ज़्यादा परफेक्ट होंगे, और आपकी प्रैक्टिस अगर कम है ना तो हो सकता है कि जो टारगेट मेरा है ट्वेल्व क्वेश्चन का वो शायद मैं ना पहुंच पाऊँ।
हम्म। ना करो, ठीक है।
ठीक है ना। तो हाँ, एक बात और बोलना चाहूँगा मैं कि जनरली मैंने ये देखा है कि काफ़ी बच्चे करते क्या है कि परसेंटेज, रेशो, एवरेज, जहाँ ये आया वो बना लेंगे, लेकिन जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस आ गया या एस आई सी आई आ गया, तो इसका मतलब क्या वो नहीं कर पाते हैं।
हम्म। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कर लेते हैं। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
तो मुझे लगता है कि साथ ही साथ आप अर्थमेटिक टॉपिक की भी प्रैक्टिस करिए, क्योंकि देखिए सिलेबस का पार्ट है। हाँ, मैं बिल्कुल मानता हूँ कि यार इससे मतलब पाँच साल को आप देखेंगे तो maximum question percentage ratio average से ही निकल आया है, लेकिन आप CLAT 2020 को भूल भी नहीं सकते हो, क्योंकि वहाँ पे मेंसुरेशन से भी क्वेश्चन थे।
हम्म। हाँ। राइट।
तो सिलेबस में अगर है तो profit and loss, S I C I, time and work, time and distance, आप इन टॉपिक को भी अच्छे से पढ़िए, आप इनकी भी आप प्रैक्टिस करिए।
हम्म।
तो नो डाउट आप इन सब चीज़ों को करेंगे तो आप ट्वेल्व आउट ऑफ ट्वेल्व आसानी से आप स्कोर कर सकते हो।
अब क्यूटी में बेसिक्स एंड कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना और उसके बाद प्रैक्टिस करना।
अब आते तो उसमें डीआई के सेट्स हैं, इसमें वन लाइनर्स का क्या रोल होता है?
देखिए वन लाइनर का बिल्कुल रोल है, क्योंकि क्या होता है ना कि जैसे आपने किसी भी टॉपिक को पढ़ा, अब उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें होती हैं, तो जनरली क्या करते हैं कि हम लोग डेटा इंटरप्रिटेशन पे सीधा सीधा स्विच करते हैं।
हम्म।
और डेटा इंटरप्रिटेशन में क्या होता है कि दो तीन स्टेटमेंट आपस में लिंक कर देता है, और वो मुझे कई बार समझ में नहीं आता है और मुझे लगता है कि इन्फॉर्मेशन नहीं निकल पा रही है, डेटा कैसे फाइंड होगा।
हम्म। हम्म।
उस कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए ना आपको वन लाइनर बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि वन लाइनर में अलग अलग लॉजिक लगते हैं। अब जितने ज़्यादा लॉजिक आप यूज़ करेंगे या जितना ज़्यादा कंसेप्ट आपको क्लियर रहेंगे ना, तो वहाँ से स्टेटमेंट आपको समझ में आएगा कि यार इसने किस स्टेटमेंट को किसके साथ लिंक किया हुआ है जिससे वो डेटा फाइंड हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और जब तक डेटा इंटरप्रिटेशन में डेटा फाइंड करना नहीं सीख पाओगे तो आप मान के चलेगा डेटा इंटरप्रिटेशन आपसे बन नहीं सकता है। तो बिल्कुल वन लाइनर का रोल है। बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस मत करिए, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़े बहुत क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना बिल्कुल ज़रूरी है। आप टोटली आप उसको वन लाइनर को इग्नोर नहीं कर सकते हो कि यार वन लाइनर ज़रूरी ही नहीं है।
अवॉइड नहीं कर सकते। हाँ।
आप लगाइए, उससे काफ़ी हद तक कंसेप्ट आपके क्लियर होंगे और नो डाउट डेटा इंटरप्रिटेशन को सॉल्व करने के लिए बिल्कुल वो हेल्प करेगा आपकी।
हम्म। इसमें मतलब अपने को ऐसा करना है कि बेसिक्स एंड कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, फिर उस टॉपिक के थोड़े वन लाइनर्स कर लिए, फिर अपन डीआई पे गए।
जी बिल्कुल, पहले वन लाइनर, देन उसके बाद में क्या डेटा इंटरप्रिटेशन।
ओके। हम्म। डीआई।
आप ऐसा बिल्कुल करिए, इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी, खासकर जो अर्थमेटिक वाली जो डीआई होती है, profit and loss, S I C I, time and distance वाली, उसमें सबसे ज़्यादा हेल्प होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, परसेंटेज रेशो एवरेज में आई थिंक उतना यूज़ ना हो पाए, लेकिन अर्थमेटिक डीआई को बनाने के लिए आपको वन लाइनर काफ़ी हद तक हेल्प करेगा ही करेगा।
हम्म। ठीक है। इसमें एक चीज़ और होती है कि बच्चा जैसे कुछ ही टॉपिक्स में स्ट्रांग होता है, प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज, ये सब हो गए, बट डीआई में अगर अपन देखें तो सब टाइप के मिक्स क्वेश्चन आ सकते हैं। अब बच्चे ने एक टॉपिक की तो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करी है, बट जब उसको एक ही डीआई में परसेंटेज भी निकालना है, प्रॉफिट एंड लॉस भी निकालना है, तो वो कंफ्यूज हो जाता है। अब इसको कैसे सॉर्ट करें?
इसको शॉर्ट करने का सिंपल सा तरीका है कि देखिए, अगर आप किसी भी टॉपिक की बात करें ना, जैसे चाहे प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें या परसेंटेज की बात करें, मुझे लगता है यार देखो मैथ्स में कंसेप्ट तो चेंज नहीं होते हैं।
हम्म।
अगर मैं आपको पूरा परसेंटेज का डेटा इंटरप्रिटेशन दे दूंगा तो ऑब्वियस सी बात है परसेंटेज का कंसेप्ट ही लगाओगे।
हाँ।
अब बीच में अगर सपोज आपने उससे प्रॉफिट एंड लॉस डाल भी दिया कि सर मुझे किसी आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस निकालनी पड़ रही है या सर मुझे सेलिंग प्राइस निकालना पड़ रहा है, तो आपको कॉस्ट प्राइस या सेलिंग प्राइस या प्रॉफिट परसेंट एटसेट्रा, मतलब आपको इनके निकालने के कंसेप्ट अगर पता है ना तो आप कभी नहीं फंसोगे।
हम्म।
लेकिन हाँ, अगर ऐसा हुआ कि आपको कंसेप्ट उतने अच्छे क्लियर नहीं है कि यार वो कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए कौन कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो ज़रूरत पड़ती है मुझे, अगर वो आपके माइंड में क्लिक नहीं करेगा तो आप नहीं कर पाओगे।
ज़रूरत पड़ती है। हम्म।
लेकिन वो कहीं ना कहीं अगर सेट है, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए मुझे प्रिंसिपल पता होना चाहिए, रेट पता होना चाहिए, टाइम पता होना चाहिए, तो सीआई निकल जाएगा।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आपको यही नहीं पता कि सीआई फाइंड करने के लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है, अगर वो नहीं क्लियर है ना तो आप हमेशा फंसेंगे।
रिक्वायरमेंट है। तो नहीं निकल पाए।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यार कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आप हर एक चीज़ को सॉल्व कर सकते हो।
ठीक है। हम्म।
आप टॉपिक को मिक्स करें या सिंगल टॉपिक से पूछें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है। तो अगर क्यूटी की प्रैक्टिस करना है डेली बेसिस पे तो कितनी देर के लिए, कितने टाइम के लिए करना चाहिए मिनिमम?
देखिए, जैसे अब मैं अभी के टाइम के अकॉर्डिंग बात करूँ कि लगभग लगभग आपके अप्रॉक्स फोर मंथ्स के आसपास बचा हुआ है, या नवंबर को हटा दें तो हम तीन महीने ही हम समझें, तो मैं कहूँगा यार डेली बेसिस पे आप एक घंटे पढ़िए और एक घंटे को ना आप दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि आधा घंटा आप करें क्या कि आप डेटा इंटरप्रिटेशन की प्रैक्टिस करिए जो बेसिक वाली डी आई है, जैसे परसेंटेज रेशो एवरेज वाली।
हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है। हाँ।
बाकी आधा घंटा आप किसी एक टॉपिक को दीजिए, अर्थमेटिक टॉपिक को, कि सर आधे घंटे मैंने टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ा, फिर आप कह रहे हैं कि यार नेक्स्ट डे आप फिर से जाएं, आधे घंटे फिर से आप डीआई की प्रैक्टिस करें।
हम्म।
अब टाइम एंड डिस्टेंस जो आपने पढ़ा था उसको पहले रिवाइज करना है, वो पाँच मिनट या दस मिनट जो भी आपको लगता है, फिर बचे हुए टाइम पे आगे आप टाइम एंड डिस्टेंस को बढ़ाइए।
ठीक है। हम्म।
इस तरीके से धीरे धीरे करके आप टॉपिक को कवर करिए, क्योंकि अभी जो देखा जा रहा है ना, आप भी आप जैसे रिसेंट के मौका आप देख रहे होंगे, उसमें अर्थमेटिक टॉपिक की डीआई आ रही है और काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम भी आ रहा है।
हाँ। हाँ।
वो प्रॉब्लम इसलिए आ रहा है क्योंकि उन्होंने अर्थमेटिक टॉपिक पर उतना अच्छे से ध्यान दिया नहीं है।
नहीं बन रहा है। हाँ।
उनको लगा कि सर CLAT का इतिहास तो यही कहता है कि परसेंटेज रेशियो एवरेज से बाहर नहीं पूछेगा, लेकिन आप ऐसा नहीं करिए, आप बाकी टॉपिक की प्रैक्टिस साथ में पढ़िए, एक घंटे डेली आप पढ़िए, आधे आधे घंटे आप डिवाइड करिए, काफ़ी कुछ चीज़ आपकी वहाँ से कवर हो जाएगी।
हाँ। हम्म। ओके। बच्चों को ये भी रहता है कि मैं लीगल लॉजिकल इंग्लिश ये एकदम स्ट्रॉन्ग कर लेता हूँ, इसमें मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, मैं अगर क्यूटी छोड़ के भी आ जाऊँ तो फिर मेरा निकल जाएगा CLAT, तो क्या ये सही है?
देखिए CLAT निकालना और एक अच्छे एनएलयू में पहुंचना दोनों में डिफरेंस है।
हाँ।
देखिए अगर मेरा सपना बड़ा है और मैं चाहता हूँ कि सर मैं टॉप हंड्रेड में आऊँ या सर टॉप टेन में मैं आऊँ या फिर सर मैं बेंगलोर में होना चाहिए या हैदराबाद में होना चाहिए, तो मुझे लगता है कि आप क्यूटी को आप नहीं छोड़ सकते हो, क्योंकि बिना क्यूटी के आप अच्छा इसको नहीं कर पाओगे, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट ऐसे हैं ना कि यार वो आपके लक के ऊपर भी है।
हम्म। हम्म।
जैसे जी के पढ़ा हुआ टॉपिक आपको मिल गया तो मे बी आप बना पाए, पढ़ा हुआ नहीं मिला तो शायद ऐसा ना हो कि आपसे ना बन पाए।
हम्म। हाँ। तो नहीं हो पाएगा। हम्म।
Same C R, C R में तो ऐसा है कि ए और बी के बीच में आज भी दुनिया फंसी हुई है और आप भी फंसे हो, तो ये कन्फ्यूजन ना क्यूटी के साथ नहीं होती है।
हाँ।
अगर आपने सॉल्व किया है तो अगर ए है तो ए ही आएगा, बी हो नहीं सकता है।
हाँ। हम्म।
तो काफ़ी कुछ चीज़ है वहाँ पे आई थिंक आप उतना इसको नहीं कर पाओगे, तो क्यूटी आपके स्कोर बढ़ाने में सबसे ज़्यादा हेल्प करेगा, तो आप क्यूटी को इग्नोर नहीं कर सकते हो।
हम्म।
बिना क्यूटी के आपको एनएलयू में भी मिल जाए, लेकिन शायद एक अच्छा एनएलयू जो मिलना चाहिए ना, वो आपको नहीं मिल पाएगा।
हम्म। वो ना मिले। और क्यूटी ही एक ऐसा सेक्शन है जिसमें बच्चे फुल स्कोर कर सकते हैं।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट स्कोर स्कोर आप कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रख सकते हो कि अगर आप टेन भी करते हो ना तो आप ये कह सकते हो कि टेन मेरे करेक्ट है, लेकिन शायद अदर सब्जेक्ट में मे बी आप उतना कॉन्फिडेंस के साथ ना कह पाओ कि यार मैं अगर सपोज ट्वेंटी करके आया हूँ तो ट्वेंटी मेरे सही होंगे, क्योंकि मे बी हो सकता है कि यार आपको सही लग रहा है लेकिन एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से उतना सही ना हो।
हम्म। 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 मैंने दस करे हैं। हम्म। हम्म। कुछ और ही हो।
लेकिन मैथ्स में ऐसा नहीं है, मैथ्स में एग्जामिनर और हम दोनों का पॉइंट एक ही होगा अगर आंसर करेक्ट है मेरा तो।
हम्म। हम्म।
तो नो डाउट आप हंड्रेड परसेंट स्कोर उसमें आप कर सकते हो।
ठीक है। हम्म। और इसमें ऐसा भी है कि अपन मतलब अप्रॉक्स आंसर की तरफ भी जा सकते हैं, एकदम एग्जैक्ट आंसर ना हो तो।
ये बढ़िया सवाल था कि अप्रॉक्स या एग्जैक्ट।
हाँ।
देखिए इसमें मैं पहले कहूँगा कि अप्रॉक्स या एग्जैक्ट डिपेंड करता है ऑप्शन के ऊपर, ठीक है ना।
अगर ऑप्शन बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं तो ऑप्शन अगर बहुत ज़्यादा क्लोज हैं तो फिर मैं कहूँगा कि आप एग्जैक्ट आंसर की तरफ जाइए।
हम्म।
लेकिन आपको दिख रहा है कि यार ऑप्शन के बीच में ठीक ठाक डिफरेंस है, तब आप अप्रॉक्स आंसर निकाल सकते हो। जैसे आपको क्लास में कई बार ये चीज़ें सिखाई भी जाती हैं कि यार ऑप्शन देखिए कि यार फिफ्टीन या ट्वेंटी का डिफरेंस बन रहा है, तो हम ऐसा कर सकते हैं कि एग्जैक्ट आंसर न निकालते हुए आप अप्रॉक्स आंसर की तरफ बिल्कुल जा सकते हो, क्योंकि कैलकुलेशन में स्पीड आपको चाहिए या फिर जैसे आंसर जल्दी निकालना है तो आपको अलग अलग तरीके पता होना चाहिए।
ठीक। हम्म। हम्म।
अप्रॉक्स आंसर निकालना आना चाहिए, यूनिट डिजिट से आंसर कैसे पहचानते हैं वो पता होना चाहिए, लास्ट के टू डिजिट से आंसर कैसे निकालते हैं वो पता होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नो डाउट अप्रोक्सीमेशन आप बिल्कुल लगाइए, लेकिन अप्रॉक्स आंसर आप तभी मार्क करिएगा जब ऑप्शन के बीच में डिफरेंस ठीक ठाक हो।
हम्म। डिफरेंस हो। हम्म।
बहुत ज़्यादा क्लोज ऑप्शन पे आप अप्रॉक्स लगाने जाओगे तो आप खुद ही फंस जाओगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि यार इलेवन है कि ट्वेल्व है।
हाँ, कि कौन सा ज़्यादा पास है।
तो ऑप्शन को ध्यान में रखते हो आप जाइए आगे।
ठीक है, तो अगर क्यूटी में 12 ऑन 12 स्कोर करना है तो सबसे पहले तो बेसिक्स एंड कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए।
बिल्कुल
सेकेंड इज कि वन लाइनर्स की भी प्रैक्टिस करना चाहिए, अवॉइड नहीं करना चाहिए उनको।
बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
And third is daily practice at least एक घंटा रिक्वायर्ड है।
एक घंटे एक घंटे आधे आधे घंटे डिवाइड करिए, आधे घंटे डीआई की प्रैक्टिस जो आपकी बेसिक टॉपिक है, आधे घंटे आपकी क्या अर्थमेटिक वाला टॉपिक।
हम्म। हम्म। अरिथमेटिक टॉपिक्स।
देखिए वो मानते हैं कि चलिए आने के चांसेस कम है, लेकिन आप इसको जीरो परसेंट पे नहीं खड़ा कर सकते हो।
हम्म। आ गया तो।
आ सकता है, अगर आ गया तो फिर अफसोस हो सकता है हमें, तो अफसोस ना करें।
हाँ। हाँ।
उस समय पर पढ़ के जाएंगे तो कॉन्फिडेंस के साथ आप जाएंगे, क्योंकि अगर आपको गलती से भी प्रॉफिट एंड लॉस दिख गया, भले आसान सा क्वेश्चन है, आपने नहीं पढ़ा है तो आप छोड़ के चले आओगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो आप पढ़ के जाएं ताकि ईजी सा क्वेश्चन आए तो उसको बना पाओ। आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ ये मेरा पढ़ा हुआ है तो इसको मैं सॉल्व कर पाऊंगा, ना कि मैं छोड़ के आऊँ उसको।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो क्यूटी बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है क्योंकि वही एक ऐसा सेक्शन है जिसमें आप 12 ऑन 12 बिल्कुल स्कोर कर सकते हो।